इस रूम में मां के साथ बारह बच्चे रहते हैं और मां के लिए इस रूम में बच्चों को रखना बहुत ही कठिन होता है। इसलिए पत्नी ने फैसला किया है कि इस रूम को तोड़कर एक बड़ा सेपरेट रूम बनाया जा सकता है। पत्नी ने सबसे पहले इस तरह के स्क्वायर साइज के स्टील के स्ट्रक्चर बना लिया। फिर स्ट्रक्चर के हर कोने में स्टील को फिट करके इसे स्क्रू की सहायता से स्टील को दीवार में कस दिया। इससे पूरे स्ट्रक्चर में मजबूती बढ़ सकता है। अब पूरे स्ट्रक्चर को वुड से कवर करके एक सेट में आसानी से तीन बेड लगा सकते हैं। अब हम दोनों बेड के बीचों बीच में एक अलमारी बनाना चाहते हैं, जिससे बच्चे अपने कपड़े इस अलमारी में आसानी से रख सके। सुरक्षा के लिए हम इसके मुख्य द्वार पर शीशे के इस तरह स्लाइडर भी लगा सकते हैं। इसी तरह हम दूसरी ओर भी कपड़े रख सकते हैं। अब हम बेड के नीचे एक स्लाइडर रैक बनाना चाहते हैं, जिससे जरूरी छोटी छोटी चीजें रखी जा सकती है। इस रैक को आसानी से बाहर खींचा भी जा सकता है। अब हम बेड की दाहिने सतह पर भी एक छोटी सी अलमारी बना सकते हैं। यहाँ पर हम कीमती कपड़े रख सकते हैं। अब हम दो दो सेट को एक जगह रखकर दोनों के माध्यम भाग में बुक डेस्क बना लेते हैं, जिससे बच्चे अपनी जरूरी किताबें रख सकते हैं। इसी तरह हमने अब पूरी चार सेट बना लिया है और हर सेट में तीन बच्चे सो सकते हैं। इसी तरह चार सेट में आसानी से बारह बच्चे सो सकते हैं।